Good morning student, C plus plus पढ़ने के सीरीज में आज हम लोग सीखेंगे Two-dimensional array in C plus plus. और आज के वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोग ये भी देखेंगे कि what is two dimensional array, pictorial representation of two dimensional array, initializing two dimensional array, input into two dimensional array and how to display the elements of two dimensional array. तो Two-dimensional array को किस तरह से डिफाइन करते हैं स्टूडेंट, आप इसे नोटबुक में नोट कर सकते हैं। What is two dimensional array? तो देखिए यहाँ पर पहला लिखा जा रहा है a two dimensional array is use to store data in the form of grid और टेबल्स, यानी कि Two-dimensional array को जो है हम लोग टेबुलर फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। Two dimensional array is use to store the data in matrix form. A two-dimensional array is specified using two subscripting, where the first subscript denotes the rows and the second denotes the column. तो Two-dimensional array में हम लोग दो सबस्क्रिप्टिंग एड्रेस को देखेंगे, रोज एंड कॉलम को, और रो एंड कॉलम के कॉम्बिनेशन से ही हम लोग टेबल क्रिएट करते हैं। C plus plus compiler treats a two dimensional array as an array of one dimensional arrays. तो चलिए अब देखते हैं pictorial representation of two dimensional array. तो सी लैंग्वेज में या C plus plus में जब भी हम लोग Two-dimensional array क्रिएट करते हैं तो उसको क्रिएट करने का जो सिंटैक्स है वो इस तरह से है। पहले हम लिखेंगे डेटा टाइप यानी int and then name of the array, और यहाँ देखिए थ्री जो लिखा गया है ये रोज लिखा गया है, नंबर ऑफ रोज, और सेकंड जो है ये लिखा गया है number of column. Number of column और नंबर ऑफ रोज जो है ये हम लोग लिए हुए हैं थ्री इंटू थ्री, और इसी को हम लोग बोल रहे हैं डायमेंशन। तो इस मैट्रिक्स का या Two-dimensional array का जो नाम है वो हमारा ए है। और यहाँ देखिए जीरो वन एंड टू जो है ये नंबर ऑफ रोज है, यानी जीरो रोज में हमारे पास थ्री एलिमेंट्स है, और वन रोज में हमारे पास थ्री एलिमेंट्स है, और टू रोज में भी हमारे पास थ्री एलिमेंट्स है। यानी कि ये जो मैट्रिक्स है इसका डायमेंशन जो है वो थ्री इंटू थ्री है। और यहाँ देखिए ये कॉलम जो है रिप्रेजेंट हो रहा है, ये जीरो है, वन है एंड टू है, ये नंबर ऑफ कॉलम्स है। तो हम लोग यहाँ पर ऐसा लिख सकते हैं ए जीरो जीरो में जो है वो एलेवन स्टोर है, ए जीरो वन में जो है ये ट्वेल्व है। इसी तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि टू वन में क्या है, तो टू वन में यानी ए टू वन में एटीन है, ए टू टू में हमारे पास नाइनटीन है। तो यहाँ से देखिए जो मैट्रिक्स का जो डायमेंशन है वो हमारा थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स है, और इसे हम लोग लिखते हैं अगर मैथमेटिकली तो लिखते हैं m into n dimensional matrix where m equal to three and n equal to three. और यहाँ पर देखिए लिख रहे हैं सबस्क्रिप्टिंग एड्रेस डिनोट्स रोज, और इसे हम लोग लिख रहे हैं सबस्क्रिप्टिंग एड्रेस डिनोट कॉलम्स। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि how to initialize two dimensional array. Suppose हमारे पास मैट्रिक्स जो है वो थ्री इंटू थ्री का है और Two-dimensional array का जो नाम है वो ए है। तो यहाँ से देखिए हम लोग जब क्रिएट कर रहे हैं Two-dimensional array को, तो at the time of creation we can initialize the matrix by a value. तो यहाँ पर एरे जो क्रिएट किया जा रहा है Two-dimensional array, साइज उसका थ्री एंड थ्री है और ये इंटीजर टाइप का Two-dimensional array है। और यहाँ पर देखिए इक्वल टू के साथ में लिखा जा रहा है, करली ब्रैकेट ओपन किया जा रहा है और एलिमेंट्स हम रख रहे हैं इलेवन। और यहाँ पर देखिए कॉमा दिया जा रहा है, कॉमा जो है ये सेपरेटर है, फिर ट्वेल्व, फिर कॉमा, फिर थर्टीन, फोर्टीन, कॉमा के साथ जो है इसे सेपरेट किया जा रहा है और लास्ट में जो है करली ब्रैकेट क्लोज किया जा रहा है और देखिए सेमी कॉलन से इसे बंद किया जा रहा है। अगर हम लोग इस तरह से एलिमेंट्स को इनिशियलाइज कर देते हैं Two-dimensional array में, तो हम लोग इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि ए जीरो जीरो में इलेवन है, देखिए ए जीरो जीरो में इलेवन है, ए जीरो टू में हमारे पास ट्वेल्व है, ए जीरो थ्री में हमारे पास थर्टीन है, यानी कि जीरो रोज में हमारे पास इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन है। सिमिलरली अगर फर्स्ट रो को देखा जाए तो हमारे पास फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन है। और इसी तरह से अगर थर्ड रो को देखा जाए तो यहाँ एलिमेंट जो है ये सेवनटीन, एटीन एंड नाइनटीन है। तो यहाँ से हम लोग ये बोल पा रहे हैं ए टू जीरो में सेवनटीन है, ए टू वन में एटीन है और ए टू टू में नाइनटीन है। चलिए अब हम लोग देखते हैं how to input into Two-dimensional array. तो यहाँ पर जो पीस ऑफ कोड लिखा गया है ये input into matrix through keyboard के लिए लिखा गया है। तो स्टूडेंट आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस पीस ऑफ कोड को एकदम ध्यान से देखें, तभी आपको समझ में आएगा कि किस तरह से मैट्रिक्स में हम लोग कीबोर्ड के थ्रू इनपुट करते हैं। यहाँ पर देखिए आई के लिए फॉर लूप चलाया जा रहा है, I equal to zero, I is lesser than three and I plus plus. इसको हम लोग बोलेंगे आउटर लूप। इसके हेल्प से हम लोग रो क्रिएट करते हैं। और यहाँ देखिए इनर लूप चलाया जा रहा है, J equal to zero, J is lesser than three, J plus plus, इसे इनर लूप कहेंगे। और ये जो है ये कॉलम को क्रिएट करने के लिए चल, चलाया जाता है। तो आउटर लूप जो है हमेशा रो क्रिएट करने के लिए चलाते हैं और इनर लूप जो है उसके हेल्प से हम लोग कॉलम क्रिएट करते हैं। और यहाँ देखिए सी आउट के हेल्प से मैसेज दिया जा रहा है इंटर द एलिमेंट, और सी इन के हेल्प से इनपुट किया जा रहा है थ्रू कीबोर्ड। हम लोग यहाँ पर डेटा टाइप स्पेसिफाई परसेंटेज डी, जिस तरह से सी लैंग्वेज में इस्तेमाल करते थे, सी प्लस प्लस में इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम लोग केवल लिखेंगे C in and input operator और ए ऑफ आई जे। तो जब यहाँ पर आई का वैल्यू जीरो हो रहा है तो आउटर लूप जो है ये कंडीशन ट्रू होगा और जे जो है ये जीरो के लिए ट्रू होगा, वन के लिए ट्रू होगा एंड टू के लिए ट्रू होगा। और जब जे का वैल्यू थ्री होगा तो हम लोग इस लूप से बाहर आ जाएंगे और हम लोग नया रो में चले जाएंगे।
यानी कि अब आई का वैल्यू अब वन हो जाएगा। फिर जे जो है ये जीरो से स्टार्ट होगा, जीरो के लिए ट्रू होगा, वन के लिए ट्रू होगा, टू के लिए ट्रू होगा, और जैसे ही जे थ्री होगा तो फिर हम लोग इस इनर लूप से हम लोग बाहर आ जाएंगे और फिर आउटर लूप में जाएंगे। आउटर लूप में आई का वैल्यू जो था वो वन था, ड्यू टू इंक्रीमेंट अब ये हो जाएगा टू। जब आई का वैल्यू टू होगा तो फिर जे जो है ये जीरो से स्टार्ट होगा और जीरो के लिए ट्रू होगा, वन के लिए ट्रू होगा, टू के लिए भी ट्रू होगा, और ज्यों ही ये जे का वैल्यू थ्री होगा तो हम लोग इस लूप से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आई का वैल्यू जो था वो टू था, और जब आई का वैल्यू थ्री होगा तो यहाँ पर कंडीशन फॉल्स होगा और हम इस लूप से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से इस फॉर लूप का एग्जीक्यूशन होगा। तो यहाँ पर जब आई का वैल्यू जीरो होगा तो जे जो है ये जीरो वन टू तीनों के लिए ये ट्रू होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर ए आई जे पर हम लोग इनपुट कर रहे हैं, यानी कि ए जीरो जीरो पर इनपुट हो जाएगा, ए जीरो वन पे इनपुट हो जाएगा, ए जीरो टू पे इनपुट हो जाएगा। सिमिलरली जब आई का वैल्यू वन होगा तो जीरो वन टू के लिए ट्रू होगा, और हम लोग सी इन के हेल्प से ए आई जे में इनपुट कर रहे हैं, तो यहाँ से ए वन जीरो में इनपुट हो जाएगा, ए वन वन में इनपुट हो जाएगा, ए वन टू में इनपुट हो जाएगा। और जब आई का वैल्यू टू होगा तो फिर से जे का वैल्यू जीरो होगा, वन होगा, टू होगा, तो इनपुट हम कर रहे हैं सी इन के हेल्प से ए टू जीरो में इनपुट कर लेंगे, ए टू वन में इनपुट करेंगे, ए टू टू में इनपुट करेंगे। तो इस तरह से आउटर लूप और इनर लूप के हेल्प से मैट्रिक्स में हम लोग इनपुट कर लेंगे। स्टूडेंट, इस पीस ऑफ कोड को आप ध्यान से अपने नोटबुक में लिख लीजिए। चलिए अब हम लोग समझते हैं how to display the elements of two dimensional array. तो यहाँ पर देखिए पीस ऑफ कोड लिखा गया है, आप इसे ध्यान से देखें। और स्टूडेंट आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि लास्ट में मैं इस पीस ऑफ कोड को इंप्लीमेंट करूंगा मशीन में। यहाँ पर लिखा जा रहा है display the content of the matrix. और जैसा कि अभी हम लोग सीखे थे कि आउटर लूप के हेल्प से हम लोग रो क्रिएट करते हैं और इनर लूप के हेल्प से हम लोग कॉलम क्रिएट करते हैं। I equal to zero, I is lesser than three, I plus plus, क्योंकि हम लोगों का जो डायमेंशन है यानी कि रोज जो है वो थ्री है और कॉलम भी थ्री है, इसीलिए I is lesser than three लिखा जा रहा है। और यहाँ पर इनर लूप चलाया जा रहा है j equal to zero, j is lesser than three and j plus plus, जिसके हेल्प से हम लोग कॉलम क्रिएट करेंगे। और देखिए एक एक एलिमेंट हम सी आउट के हेल्प से ए ऑफ आई जे को हम लोग देख रहे हैं, और एलिमेंट जब डिस्प्ले हो रहा है तो फिर से यहाँ पर और यहाँ पर आउट, आउटपुट ऑपरेटर लगाए हैं और यहाँ कुछ स्पेसेस दे रहे हैं, यानी कि दो एलिमेंट्स के बीच में गैप कर रहे हैं। जब हम इनर लूप से बाहर निकल रहे हैं, जब इनर लूप से हम लोग बाहर जा रहे हैं यानी कि न्यू रो में जा रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर सी आउट के साथ हम लोग दे रहे हैं न्यू लाइन। न्यू लाइन का मतलब है गो टू न्यू रो।
तो आई का वैल्यू जब जीरो होगा तो जे जो है ये जीरो वन टू के लिए ये ट्रू होगा, और हम लोग यहाँ से और हम लोग यहाँ से ए जीरो जीरो को, ए जीरो वन को, ए जीरो टू को हम लोग देखेंगे। सिमिलरली हम लोग सारे एलिमेंट्स को वन बाई वन हम लोग देखते चलेंगे। जब आई का वैल्यू जीरो होगा तो जीरो रो में हम लोग होंगे, और जे जो है ये जीरो के लिए ट्रू होगा, वन के लिए ट्रू होगा एंड टू के लिए ट्रू होगा। तो जे के हेल्प से हम लोग कॉलम क्रिएट कर रहे हैं। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, ए जीरो जीरो के एलिमेंट को देख रहे हैं, ए जीरो वन के एलिमेंट को देख रहे हैं, ए जीरो टू के एलिमेंट को देख रहे हैं। जब आई का वैल्यू वन होगा तो इसके लिए भी कंडीशन ट्रू होगा, और जे का वैल्यू जीरो वन टू के लिए ट्रू होगा इनर लूप में। और हम लोग क्या करेंगे, ए वन जीरो को के एलिमेंट को देखेंगे, ए वन वन के एलिमेंट को देखेंगे, ए वन टू के एलिमेंट को देखेंगे। इसीलिए हम लोग यहाँ लिख रहे हैं C out A of I J, ठीक है। और जब आई का वैल्यू टू होगा यानी कि हम थर्ड रो में होंगे, और जे का वैल्यू जब जीरो होगा तो इसके लिए ट्रू होगा, जे का वैल्यू वन होगा तो ट्रू होगा, वन टू होगा तो ट्रू होगा। तो हम लोग ए टू जीरो के वैल्यू को देखेंगे, ए टू वन के वैल्यू को देखेंगे, ए टू टू के वैल्यू को देखेंगे। तो स्टूडेंट ये जो पीस ऑफ कोड है इसको आप लोग ध्यान से लिख लीजिए, ठीक है, क्योंकि इसको अभी हम लोग मशीन में देखेंगे इंप्लीमेंट करके। तो स्टूडेंट Two-dimensional array को चलिए C++ के हेल्प से मशीन में एग्जीक्यूट करके देखते हैं। देखिए यहाँ मेन फंक्शन में इंटीजर एरे लिया गया है और ये Two-dimensional array है जिसमें थ्री एंड थ्री जो है ये नंबर ऑफ रोज है, नंबर ऑफ कॉलम है। और यहाँ देखिए इंटीजर आई और जे नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया गया है। तो मैट्रिक्स में इनपुट करने के लिए जिस तरह से हम लोग अभी सीखे हैं, तो यहाँ पर फॉर लूप आउटर लूप चलाया जा रहा है आई के लिए और फॉर लूप इनर लूप चलाया जा रहा है जे के लिए। और जैसा कि हमें पता है कि आउटर लूप के हेल्प से रो क्रिएट होता है और इनर लूप के हेल्प से कॉलम क्रिएट होता है। और यहाँ पर देखिए सी आउट के हेल्प से मैसेज लिखा जा रहा है इंटर द एलिमेंट, और सी इन के हेल्प से कीबोर्ड के थ्रू इनपुट किया जा रहा है A of A I J में, यानी ए आई जे में हम लोग इनपुट कर रहे हैं। यहाँ देखिए आउटपुट ऑफ द मैट्रिक्स के लिए कोड लिखा जा रहा है, लेकिन उससे पहले यहाँ पर सी आउट के हेल्प से मैसेज दिया जा रहा है मैट्रिक्स ए। मैट्रिक्स ए जो है ये आउटपुट अच्छा लगने के लिए दिया जा रहा है। यहाँ देखिए आउटर लूप जो है आई इक्वल टू जीरो से स्टार्ट हो रहा है, I is lesser than three and I plus plus, और इनर लूप जो है ये जे इक्वल टू जीरो से स्टार्ट हो रहा है, J is lesser than three and J plus plus. तो जिस तरह से हम लोग पढ़े थे कि आउटर लूप के हेल्प से रो क्रिएट होता है और इनर लूप के हेल्प से कॉलम क्रिएट होता है, यहाँ पर सी आउट के हेल्प से ए ऑफ आई जे के एलिमेंट को हम लोग देख रहे हैं और यहाँ कुछ स्पेसेस दे रहे हैं, ठीक। जब हम लोग इनर लूप से बाहर आ रहे हैं तो सी आउट के हेल्प से हम लोग न्यू लाइन में चले जा रहे हैं। तो मैट्रिक्स को जब भी आप डिस्प्ले करेंगे तो इस बात को ध्यान में रखेंगे कि जब भी आप न्यू रो में जाएंगे तो आपको न्यू लाइन में जाना पड़ेगा, इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है न्यू लाइन। तो चलिए इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं।
देखिए यहाँ पर मैसेज जो मिल रहा है ये इंटर द एलिमेंट, क्योंकि हम लोगों ने डायमेंशन लिया है थ्री इंटू थ्री का, तो हम लोग नाइन एलिमेंट्स को ही इनपुट कर सकते हैं। इंटर द एलिमेंट्स में हम लोग इनपुट कर रहे हैं one two three four five six seven eight nine. तो यहाँ पर देखिए मैट्रिक्स ए जो है ये डिस्प्ले किया जा रहा है और जिस तरह से हम लोग एलिमेंट्स इनपुट किए थे, पहला रो में जो है वन टू थ्री है, सेकंड रो में जो है फोर फाइव सिक्स है एंड थर्ड रो में जो है सेवन एट नाइन है। तो इस तरह से मैट्रिक्स डिस्प्ले हो चुका है। स्टूडेंट, आप हमारे वीडियो के हेल्प से अगर मशीन में इंप्लीमेंट करते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। इसी के साथ मैं वीडियो को एंड कर रहा हूँ। Thank you for watching my video.